हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब एकदम बढ़िया होंगे। आज की हमारी रेसिपी है, नाश्ते की रेसिपी है। तो देखिए, एक नाश्ता बनाएँगे हम। तो उसके लिए हमें कुछ तैयारियाँ करना है जो पहले से वो कर लेते हैं। तो ये मैंने एक पैन में ऑयल गरम किया है, थोड़ा जीरा डाल दिया है गरम ऑयल में और फिर प्याज डाल दिए। प्याज को देखिए इस तरह से लच्छे लच्छे में काटी है मैंने बड़े बड़े उसमें। तो इस तरह से काटेंगे तो बहुत अच्छी लगेगी वो टेस्ट में। तो अब ये हमने काट लिया इस तरह से और इसे इसमें डाल दिए। अब मैं जो सब्ज़ी ले रही हूँ उसमें शिमला मिर्च और गाजर भी मैं ऐड करूँगी। तो देखिए गाजर और शिमला मिर्च इस तरह से हमने डाल दी है और फिर हमें इसमें और सब्ज़ियाँ भी डाल सकते हैं अगर है तो आपके पास। अब मेरे पास इतनी सब्ज़ियाँ थी तो मैंने बस इतनी सब्ज़ियाँ डाल दी हैं और थोड़ा नमक डाल दिया है और इसे ढककर हम थोड़ा सा कुक करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। तो फिर जब तक वो कुक हो रहा है तब तक मैं आपको ये आलू का जो हमें मसाला है वो तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने ये चार पांच आलू छोटे साइज़ के थे इसलिए लिए हैं, बड़े साइज़ के अगर आपके पास हैं तो आप थोड़े मतलब कम भी ले सकते हैं। तो ये देखिए अब इसमें डाल दिया चिली फ्लेक्स, तो थोड़ा लाल मिर्च पाउडर भी मैंने ऐड किया है और ये डाला है सौंफ का पाउडर, जो कुट दरदरा कूटा हुआ था सौंफ का पाउडर वो डाला है और ये आमचूर पाउडर डाला है। सॉरी आमचूर पाउडर नहीं, मैंने चाट मसाला डाला है। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं है तो आप आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और ये हरा धनिया काट कर डाल दिया है। अब ये हमारा मसाला तैयार हो गया है स्टफिंग जो हम करेंगे नाश्ते की उसके लिए। तो ये हम इसे तैयार करके अलग रख देते हैं और इसमें ही हमें ऐड करना है हमारी जो सब्ज़ी हमने फ्राई की थी वो सब्जियों को इसमें ही ऐड कर देना है। ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे, ऐसे मिक्स कर लेना है। अब ये सब्जियाँ जो है ना, आप इसमें अगर आलू नहीं भी डालना चाहें तो आप बिना आलू के भी सिर्फ वेजिटेबल वेजिटेबल से भी बना सकते हैं। मतलब बिना आलू के, आलू भी वेजिटेबल ही है, पर बता रही हूँ मैं कि ग्रीन जो वेजिटेबल्स हैं ना आप उनसे बना सकते हैं। इसमें आप और डालना है अगर आपको वेजिटेबल तो इसमें आप कॉर्न डाल सकते हैं, जो बॉइल्ड कॉर्न होते हैं अपने उबले हुए मटर भी ऐड कर सकते हैं अगर चाहें तो। तो सब्ज़ी आप अपने पसंद से इसमें जो मिलाना चाहें मिलाकर बना सकते हैं नाश्ता। तो ये मैंने लिया है एक से डेढ़ कप, डेढ़ कप के करीब मेरा आटा था, गेहूँ का आटा जो होता है वो, तो उसमें मैंने एक कप मैदा डाल दिया है। तो आप इसे पूरा मैदे से भी बना सकते हैं और पूरा आटे से भी बना सकते हैं, ये आपकी चॉइस के ऊपर है। और इसमें हम आटे में डाल रहे हैं नमक और तेल, बस इतनी ही चीज़ डालना है और कुछ ऐड नहीं करना है। बस इस तरह से हमें नमक और तेल डालकर इसे अच्छे से तो मिला लेना है पहले दोनों हाथों से, अच्छे से मोयन को मिक्स कर देना है और उसके बाद हम इसमें पानी डालेंगे और पानी डालकर इसे बिल्कुल नरम गूँथ कर तैयार कर लेंगे। जैसे हम रोटियां बनाते हैं ना, उस तरह से ही नरम रोटी पराठे वाला जो आटा हमारा होता है वैसे ही करना है तैयार हमें। और इस तरह से तैयार कर कर हमें रख लेना है आटे को। ये देखिए बता रही हूँ। और ऐसा कुछ ज़रूरी नहीं है कि इसे रेस्ट करना है या कुछ, आप डायरेक्ट भी बना सकते हैं गूँथने के बाद।
तो ये मैंने आटा ले लिया है। अब इस आटे से वैसे तो हमारे, हम जो नाश्ता बना रहे हैं वो है टाकोज़। तो टाकोज़ के लिए वैसे तो इसमें बहुत सारे बन जाएँगे, लेकिन अभी मैं आधे आटे से ही बनाकर बताऊँगी आपको। तो ये देखिए, अभी हमने आटे को और अच्छे से थोड़ा सा चकले के ऊपर गूँथ लेना है और फिर इसकी मैं आधे आटे से ये तीन लोइयाँ बनाकर तैयार कर रही हूँ। ये देखिए, क्योंकि हमें क्या करना है कि इसमें इससे बड़ी बड़ी रोटी बनाना है। एकदम बड़े साइज़ की रोटी बनेगी, इसीलिए हमने ये बड़ी लोई ली है। तो अच्छे से इसे हमें दबाकर तैयार कर लेना है और थोड़ा सा हम इसमें बेलते समय अगर ऐसे ही बिल जाता है तो ठीक है, कोई बात नहीं, लेकिन बेलने में दिक्कत ना जाए ना, इसलिए थोड़ा सा हमने मैदा डस्ट कर लिया है चौकी के ऊपर और अब इसे हम ऐसे बेलना शुरू कर देते हैं। तो देखिए, ये अभी बहुत मोटी दिख रही है, पर इसे हमें पूरी चौकी भर के भी बेल सकते हो और इसे थोड़ा छोटा भी रख सकते हो। तो मैंने इतना ही बेला है, इसे हम थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे, एकदम रोटी जितना पतला हमें इसने नहीं रखना है। हमारा जो नाश्ता बन के तैयार होगा ना, उसके लिए हमें परफेक्ट इतनी ही रो मतलब बेलनी है कि एकदम से पतली भी ना हो और थोड़ी मोटी भी ना हो, मीडियम ही रखना है। तो आप ये देखकर समझ भी गए होंगे कि कितनी हमें पतली बेलना है रोटी। तो ये देखिए, एक में हमने दो निकाल ली है, अगर और थोड़ी बड़ी रोटी होगी ना तो हमारे तीन भी एक साथ ये निकल सकती हैं रोटियाँ एक साइज़ की। ढक्कन से हमने इसलिए कट किया है क्योंकि ये ना कोई भी आप ढक्कन ले सकते हैं डिब्बे का, कुछ भी ले सकते हैं। मेरे पास कुछ ऐसा मतलब सांचा वांचा नहीं था, कुछ रिंग वगैरह जिससे मैं कट करती, तो मैंने अपने एक स्टील के डिब्बा था उसी के ढक्कन से इसे ऐसे ही कट करके रख लिया है। तो देखिए तीन भी निकल गई हैं एक साथ। तो हमें एक साइज़ की मिले ना, इसीलिए हम एक ही साइज़ का ढक्कन यूज़ किया है। तो नाश्ता देखने में अच्छा भी दिखता है इसलिए। अब ये हमने एक तवा रख लिया है, तवा जैसा ही रखा है और इसके ऊपर डालकर हम इसे रोटियों को सेकेंगे। तो ये देखिए हम जो रोटियाँ सेक रहे हैं ना, इन्हें हमें पूरी तरह से कुक नहीं करना है, मतलब इसे पूरा नहीं सेकना है, थोड़ा हम इसमें कच्चा रहने देंगे इसको। ये मैंने तीन भी एक साथ डाल दी हैं और ये जैसे जैसे सिकते जाएँगी ना, जैसे थोड़े से स्पॉट आ गए हैं रोटी के ऊपर, बस इतना ही हमें सेकना है, क्योंकि हम जब नाश्ता तैयार करेंगे, जब भरेंगे इसमें बाद, तो उसके बाद हमें फिर से इसे सेकना है ना, इसलिए। अब ये देखो मैं इसे जो तैयार कर रही हूँ, स्टफ़ कर रही हूँ ना, तो उस समय मैं इसमें आधे साइड में लगा रही हूँ टमाटो केचप और आधे में लगा रही हूँ ग्रीन चटनी। अगर आप चाहें तो पूरे में ही केचप भी लगा सकते हैं, आप इसे पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं, मेयोनीज़ भी लगा सकते हैं, जो आपकी पसंद है, जो आपको इच्छा हो ना, आप वो इसमें इस तरह से लगा सकते हैं। और फिर उसके बाद हमने जो स्टफिंग तैयार की थी उससे हम इसमें इस तरह से रख देंगे। ये देखिए ऐसे रख देना है।
और उसके बाद हम सभी में एक एक करके रख देंगे ऐसे ही। मैं एक साथ तैयार कर रही हूँ ताकि एक साथ चार टाकोस बनकर तैयार हो जाएँ। इसलिए अब मेरे पास क्या थोड़ा सा पनीर रखा था तो पनीर को ग्रेट करके इस तरह से डाल रही हूँ। अगर आपके पास पनीर ज़्यादा है और आपको अगर क्यूब्स में पसंद है इसके अंदर डालना तो आप फ्राई करके भी इसे कच्चा भी कैसे भी इसमें ऐड कर सकते हैं। जैसे सब्ज़ी जो हमने आलू का और वो सब्ज़ी प्याज व्याज वगैरह जो मिला के रखी ना मिक्स करके, उसके साथ भी आप इसे पनीर को डालकर रख सकते हैं। ये कई तरह से बनाया जाता है। मैं तो अपने देसी तरीके से बना रही हूँ। तो आप अगर ऐसा बनाएँगे और बनाकर खाइए, खिलाइए, सच कह रही हूँ ये बहुत पसंद आएँगे क्योंकि मेरे बच्चों को तो ये बहुत पसंद आते हैं। अब मैंने क्या किया है कि जिनको चीज़ नहीं पसंद है उनको ऐसे ही दे देंगे और जो चीज़ खाना पसंद करते हैं उनके मैंने टाकोज़ में चीज़ ऐड कर दिया है। तो बस आप भी इस तरह से बनाइए। तो मैंने दो टाकोज़ बनाए हैं बिना चीज़ के, सिर्फ पनीर के साथ, और दो में पनीर और चीज़ दोनों डाला है। तो ये देखिए इस तरह से। और अब हमने क्या किया है कि जिस तवे के ऊपर रोटियाँ सेकी थी ना, उसी में हमने इनको भी मतलब बेक जैसा कर रहे हैं। हाँ, अगर आप इन्हें चाहें ना तो इसमें अवन में भी कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो इस एयर फ्रायर में भी कर सकते हैं तैयार, जैसा भी बनाना चाहें बना सकते हैं। पर मैं इसे तवे पर ही बना रही हूँ और बहुत ही अच्छे बने थे ये, बहुत टेस्टी बने थे। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। अब देखिए कितना अच्छा कलर आया है ना, देखने में इतना सुंदर लग रहा है। और इसे खड़ा कर कर भी सेकना ज़रूरी है क्योंकि नीचे साइड से तो सीख नहीं पाया है वो, इसलिए ये देखिए मैंने इस तरह से एक के साथ एक टिका कर और इन्हें खड़ा भी आसानी से हो गए थे। और ये हमारे यहाँ बनकर तैयार है टाकोज़। अब इसके ऊपर अगर आप चाहें तो थोड़ा सा सेव भी डाल सकते हैं, मैंने डाल दिया था ऐसे ही, मतलब अगर पसंद करते हैं तो डालें, वरना स्किप कर दे, कोई ज़रूरी नहीं है। इस तरह से सेव डालकर भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। और ये ग्रीन चटनी और टमाटो केचप से मैंने सर्व किया है। खाने में ये बहुत अच्छे लगा था, मतलब मेरे बच्चों को तो बहुत पसंद आया है। आप बनाकर और फिर मुझे बताइए कमेंट कर कर कैसा बना था। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया कर कर दीजिए। Thank you friends.